नमस्कार, मैं मलिक चौहान और आप देख रहे हैं Parivartan news channel. Parivartan news channel में आप सभी का स्वागत है। आइए देखते हैं आज की अहम खबरें। किनवट गोकुंदा व सारखनी में व्यापार व कारोबार को बढ़ावा देने के लिए कृष्णा कॉम्प्लेक्स के नाम से नई दुकानें बनाने का काम शुरू किया गया है। कृष्णा कॉम्प्लेक्स के माध्यम से किनवट, गोकुंदा व सारखनी के इलाकों में तकरीबन पचासी दुकानें बनाई जा रही है, जिनमें से 20 दुकानें गोकुंदा पेट्रोल पंप के पास किनवट गोकुंदा रोड से लगकर बनाई जा रही है, तो वहीं किनवट शहर में 40 दुकानें साईं बाबा मंदिर के सामने कृष्णा इंटरप्राइजेस के बाजू खरबी रोड पर बनाई जा रही है, तो दूसरी ओर 25 दुकानें सारखनी में किनवट रोड पर एचपी पेट्रोल पंप के पास बनाई जा रही है। किनवट शहर में पहली बार ही एक साथ इतनी बड़ी तादाद में दुकानें बन रही है। 10 बाय 20 फुट चौड़ी ये दुकानें बन जाने से शहर के छोटे छोटे कारोबारियों को काफ़ी फ़ायदा पहुंच सकता है। छोटे कारोबारियों के बजट के हिसाब से ही इन दुकानों का किराया तय किया गया है। अब तक तकरीबन 40 के आसपास दुकानों का काम भी पूरा हो चुका है और बहुत जल्द ही बची हुई दुकानों का काम भी पूरा हो जाएगा। दुकानों के सामने काफ़ी बड़ी खुली ज़मीन होने के कारण पार्किंग या अन्य कामों के लिए भी काफ़ी आसानी होगी। अगर आप भी किनवट, गोकुंदा या सारखानी में कहीं दुकान खोलने का इरादा रखते हैं तो देर मत कीजिए, तुरंत ही नीचे दिए गए नंबरों पर कॉल करके कृष्णा कॉम्प्लेक्स में अपने लिए दुकान बुक करवाएं। आने वाले समय में जल्द ही नेशनल हाईवे सड़क का निर्माण भी किनवट शहर में शुरू होने वाला है। इस रास्ते की चौड़ाई 120 फीट होने के कारण शहर की कई दुकानों को इस रास्ते के निर्माण से नुकसान हो सकता है। ऐसी सूरत में कृष्णा कॉम्प्लेक्स में बन रही दुकानें इन लोगों को काफ़ी फ़ायदा पहुंचा सकती है। इसी के साथ कृष्णा कॉम्प्लेक्स में बन रही इन दुकानों से किनवट, गोकुंदा व सारखनी के कारोबार में भी काफ़ी काफ़ी इजाफा होगा। तो देर मत कीजिए, तुरंत ही नीचे दिए गए नंबरों पर संपर्क करें और अपने लिए कृष्णा कॉम्प्लेक्स में दुकान बुक करवाएं।